अब घंटों टॉयलेट में बैठने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और इसके उपाय मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ। नमस्कार, यह है Gyan Ki Baatein यूट्यूब चैनल। बहुत बार डॉक्टर्स के पास ऐसे मरीज आते हैं जो कहते हैं, हम घंटों तक सुबह के समय टॉयलेट में बैठे रहते हैं, लेकिन फिर भी pet saaf नहीं होता। ये समस्या एक आम बात है, लेकिन लंबे समय तक हो तो इससे आपके सेहत पर उल्टा असर पड़ सकता है, क्योंकि pet saaf नहीं होने के कारण पेट में विषैले तत्व पहुंच जाते हैं और इस कारण से प्रेशर ठीक से नहीं बनता और पेट में कसक रहती है, जिसकी वजह से इंसान घंटों तक टॉयलेट में बैठा रहता है और इसकी वजह से पेट में कब्ज, चिड़चिड़ापन, काम में मन न लगना आदि कई रोग लग सकते हैं और कई बार तो लोगों को एसिडिटी और अपच की भी समस्या होने लगती है। तो आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ ऐसे उपाय जिसके बाद आपको टॉयलेट में घंटों तक बैठने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा और ये बिल्कुल ही आयुर्वेदिक उपचार है, कोई दवा लेने की ज़रूरत नहीं है। सबसे पहला है, आप पानी पिएं। पानी पीना पेट के लिए बहुत लाभकारी होता है। पानी साफ और सादा होना चाहिए। सुबह जब आप उठते हैं तो आप एक गिलास पानी ज़रूर पिएं। अगर आपको टॉयलेट में घंटों बैठने की आदत है तो आपको गुनगुना पानी पीना है। अगर आप गुनगुना पानी पिएंगे उसके बाद अगर आप टॉयलेट जाएंगे तो आपको घंटों वहां बैठने की ज़रूरत नहीं है। दूसरा है दूध। दूध पेट को स्वस्थ बनाए रखता है। यदि आपको घंटों टॉयलेट में बैठने की आदत हो गई है और उसके बावजूद भी आपका pet saaf नहीं होता है, तब आप इस अचूक घरेलू नुस्खे को ज़रूर आजमाएं। इसके लिए आप दूध में चीनी डालकर उसका सेवन रात को सोने से पहले ज़रूर करें और ध्यान रखें कि दूध गुनगुना ही हो। अगर ऐसा आप करते हैं तो इससे आपको टॉयलेट में घंटों बैठने की जो समस्या है उससे छुटकारा मिल जाएगा। इसके अलावा है लहसुन। लहसुन पेट की किसी भी प्रकार की समस्या में कारगर उपाय है। बहुत ही कम लोग इस बात को जानते हैं कि लहसुन में एंटी इन्फ्लामेशन तत्व होते हैं जो पेट में मौजूद खाने को पचाकर उन्हें पतला बना देते हैं, जिससे अगर कोई व्यक्ति टॉयलेट जाता है तो उसका पेट आसानी से साफ हो जाता है। आप लहसुन को पकाकर या फिर कच्चा भी सेवन कर सकते हैं। साथ ही आप अपने खाने में लहसुन को डालना न भूलें। इसके अलावा है दही का इस्तेमाल। पेट के लिए दही बहुत ही अधिक फायदेमंद होता है। दही में कई प्रकार के जीवाणु पाए जाते हैं जो हमारे पेट में मौजूद आंतों को स्वस्थ बनाए रखने का काम करते हैं। यही नहीं, पेट के अन्य कई रोगों को भी दही खत्म करती है। इसलिए आप दही को खाने में शामिल करें और ध्यान रखें कि रात के समय में दही का सेवन ना करें। और इसके अलावा आप अगर अपने पेट की समस्या को पूरी निजात पाना चाहते हैं तो आप आंवला और एलोवेरा का जूस एक एक चम्मच दोनों मिलाकर पानी में पिएं। इससे आपको कुछ ही दिनों में पेट की हर समस्या से राहत मिल जाएगा और आप जो घंटों टॉयलेट में बैठे रहते हैं इस समस्या से भी छुटकारा मिल जाएगा। और ये बहुत ही कारगर घरेलू नुस्खे हैं और घरेलू उपाय है, इससे फ़ायदा होना 100% गारंटीड है। तो अगर आप इन उपाय को अपनाते हैं तो आप टॉयलेट में घंटों तक आपको बैठना नहीं पड़ेगा। दोस्तों, यह है Gyan Ki Baatein यूट्यूब चैनल। यह है ज्ञानवर्धी जानकारियों का बहुत ही अच्छा स्रोत। आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि सारी स्वास्थ्य संबंधी जानकारी आप तक मिलती रहे, जिससे आप और आपके परिवार वाले स्वस्थ रहें, खुश रहें, खुशहाल रहें।